हनुमान जी को भगवान राम का सबसे प्रिय भक्त माना जाता है। हनुमान जी भगवान राम से बहुत प्रेम करते थे। जब श्री राम अयोध्या के राजा बने तब हनुमान जी दिन रात उनकी सेवा में लगे रहते। एक दिन की बात है। श्री राम जी के दरबार में एक सभा चल रही थी। उस सभा में सभी वरिष्ट भुरू और देवतागन मौजूद थे। चर्चा का विशय था की राम ज्यादा शक्तिशाली हैं या राम का नाम। सब लोग राम को अधिक शक्तिशाली बता रहे थे। और नारद मुनी का कहना था की राम नाम में ज्यादा ताकत है। नारद मुनी की बात कोई सुनी नहीं रहा था। हनुमान जी इस चर्चा के दोरान चुपचाप बैठे हुए थे। जब सभा खत्म हुई तो नारद मुनी ने हनुमान जी से कहा की रिशी विश्वामित्र क चोड़कर वो सब रिशी मुनियों को नमस्कार करें। हनुमान जी ने पूछा रिशी विश्वामित्र को नमस्कार क्यों न करूँ। नारद मुनी ने जवाब दिया वो पहले राजा हुआ करते थे इसलिए उन्हें रिशीयों में मद गिनो। नारद जी कहने पर हनुमान जी ने ऐसा ही किया। हनुमान जी सब को नमस्कार कर चुके थे और उन्होंने विश्वामित्र को नमस्कार नहीं किया। इस बात पर रिशी विश्वामित्र क्रोधित हो गए। और उन्होंने राम से कहा कि इस गलती के लिए हनुमान को मौत की जादे श्री राम अपने गुरु विश्वामित्र का आदेश नहीं टाल सकते थे इसलिए उन्होंने हनुमान को मारने का निश्चे कर लिया हनुमान जी ने नारद मुनी से इस संकट का समाधान पूछा नारद ने कहा आप बेफिक्र होकर राम नाम का जाप करना शुरू करे हनुमान जी ने ऐसा ही किया वो आराम से बेट कर राम नाम का जाप करने लगे श्री राम ने उन पर अपना धनुष बान तान दिया साधारन तीर हनुमान जी का बाल भी बाका न कर सका जब हनुमान जी पर श्री राम के तीरों का कोई असर नहीं हुआ तो उन्होंने भ्रम के सबसे शक्तिशाली शस्त्र ब्रहमास्त्र का उप्योग किया, लेकिन राम नाम जबते हुए हनुमान पर ब्रहमास्त्र का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा, बात को बढ़ता देख, नारद मुनी ने रिशी विश्वामित्र से हनुमान जी को ख्षमा करने को कहा, तब जा विश्वामित्र ने हनुमान जी को ख्षमा किया,